जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज हम tally ERP 9 का क्लास नंबर 20 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम मल्टीपल जीएसटी के बारे में बात करेंगे। आईजीएसटी से रिलेटेड अगर हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और वहाँ पे एक ही बिलिंग में अगर मल्टीपल आईजीएसटी यूज़ करना हो तो हम कैसे करेंगे। दोस्तों, हम पिछले वीडियो में आईजीएसटी हम यूज़ किए थे, लेकिन हम वहाँ पे सिंगल यूज़ किए थे। एक बिल में एक ही प्रकार के टैक्स को हमने वहाँ पे डिफाइन किया था, सिर्फ 12%। लेकिन आज के इस बिल में हम सीखेंगे कि एक ही बिल के अंदर अगर आपको 12%, 5%, 10% इस तरह के बिल को डिफाइन करना होता है अलग-अलग टैक्सेस के रूप में, तो हम आईजीएसटी कैसे यूज़ करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है क्रिएट कंपनी में। क्रिएट में जाने के बाद एक बिल्कुल फ्रेश कंपनी हम यहाँ पे बना लेते हैं एबीसी के नाम से। दोस्तों, अगर आप मेरा पिछला playlist का वीडियो नहीं देखे हैं तो playlist पे जा करके आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिए, ताकि आपको सारे वीडियोज़ एक एक करके हर क्लास आपको समझ में आ जाए। यहाँ से स्टेट हम बिहार ले लेते हैं और इंटर करके हम एक्सेप्ट करते हैं। दोस्तों, आईजीएसटी में स्टेट की काफ़ी अहम भूमिका होती है। आपको पिछला वीडियो अगर आप देखे होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा। तो यहाँ पे मैंने बिहार की एक कंपनी बना ली है। अब हमें जीएसटी को यस करनी होगी। यस करने के लिए हमें कीबोर्ड से F11 press करना है। F11 में जाने के बाद यहाँ से टैक्सेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे enable goods and service tax यानी जीएसटी का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे यस करना है। जीएसटी डिटेल्स को भी यस करना है और स्टेट ऑलरेडी आपका बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ले लेगी बिहार, और जीएसटी नंबर आप यहाँ पे पुट कर लेंगे। उसके बाद इंटर करके फाइनली इसे एक्सेप्ट कर देंगे। फिर से इंटर करना है और फाइनली एक्सेप्ट कर लेना है। तो ये आपकी कंपनी एबीसी में जीएसटी इनेबल हो चुका है। अब हम आसानी से आईजीएसटी पे बिलिंग करेंगे। तो एस्केप से बैक जाएंगे गेटवे ऑफ टैली में। ट्रांजैक्शन करने के लिए हमें जाना होता है अकाउंटिंग वाउचर में, इंटर करेंगे और परचेज करने के लिए यहाँ से यूज़ करना होता है परचेज। तो हम यहाँ पे परचेज पे क्लिक करेंगे। अब सप्लायर्स इनवॉइस नंबर आपसे पूछा जाएगा, तो सप्लायर्स इनवॉइस नंबर में आप डालेंगे इनवॉइस नंबर अपना, डेट डालेंगे, पार्टी नेम, तो पार्टी नेम में आप कैश भी डाल सकते हैं, बस जिस पार्टी से आप परचेज करेंगे उसका स्टेट चेंज होना चाहिए। तो हम पार्टी नेम में यहाँ पे कैश डाल लेते हैं या किसी पार्टी का नाम है तो नाम भी डाल लेते हैं। अगर आप नाम डालना चाहें तो ऑल्ट सी करेंगे और यहाँ पे हम उस पार्टी का नाम लिखेंगे जिस पार्टी से हम परचेज कर रहे हैं। अंडर हम डालेंगे सन्ड्री क्रेडिटर में इस पार्टी का नाम। बिल बाय बिल को यस रखते हुए इंटर करके अगर नीचे आएंगे तो कंट्री इंडिया और स्टेट मुझे चेंज करना होगा। तो स्टेट हम यहाँ से ले लेते हैं उत्तर प्रदेश और इंटर करके इसे हम कर लेते हैं एक्सेप्ट। फिर से इंटर करेंगे और एक्सेप्ट। अब आपसे पूछा जाएगा परचेज की लेजर, तो ऑल्ट और सी बटन प्रेस करेंगे और यहीं पे बनाएंगे हम परचेज का लेजर।
अब दोस्तों परचेज का लेजर जो है वो अंडर जाता है परचेज अकाउंट में, तो परचेज का लेजर हम डालेंगे परचेज अकाउंट में। यहाँ से inventory value are affected yes रहेगा और type of ledger not applicable रहेगा। इंटर करेंगे ऑटोमेटिक आ जाता है नॉट अप्लीकेबल। अब जीएसटी की बात होती है तो जीएसटी तो मुझे लगाना है, तो जीएसटी को हम अप्लीकेबल रखेंगे और सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स को हम नो रखेंगे। किसके लेजर में? परचेज के लेजर में। जब भी आप दोस्तों मल्टीपल लेजर के लिए यानी मल्टीपल जीएसटी के लिए लेजर ड्रॉ कर रहे होते हैं, वहाँ पे परचेज और सेल्स के लेजर में आप जीएसटी डिटेल्स को जरूर नो रखिए, क्योंकि अगर ये यस रखते हैं तो एक बार ऊपर परचेज का लेजर आएगा और बाय डिफॉल्ट जितने सारे आइटम्स होंगे सब पे सेम आपका टैक्स कट जाएगा। तो इस ऑप्शन को हम नो रखेंगे। सर्विस को हम यहाँ से गुड्स को सेलेक्ट करते हुए एक्सेप्ट करेंगे। नेम ऑफ आइटम भी हम ऑल्ट सी से ही बनाएंगे, तो ऑल्ट सी करेंगे और एक बना लेते हैं, सपोज मान लिया जाए M O U S E mouse. Mouse under हम इसे डालेंगे प्राइमरी में और यूनिट हम पीस बनाना होगा हमें, तो ऑल्ट और सी यहीं पे करेंगे और यूनिट बनाएंगे पीसीएस सिंबल में लिखेंगे, पूरा नाम पी आई सी ई एस लिखेंगे। यूनिकोड में हम यहाँ से पीसीएस को ही सेलेक्ट करेंगे, पीसीएस, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। स्टैंडर्ड रेट नो रहेगा, जीएसटी अप्लीकेबल रहेगा और जीएसटी डिटेल्स यस रहेगा। कब? जब आप कोई प्रोडक्ट का नाम बना रहे होते हैं। तो यहाँ पे माउस का ट्रांजैक्शन मुझे करना है तो माउस प्रोडक्ट का नाम बन रहा है, तो जीएसटी डिटेल्स को मुझे यस करना होगा और डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे टाइप करना होगा गुड्स। एचएसएन कोड में जो माउस का कोड होगा वो हम टाइप कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू और टैक्सेबिलिटी में हमें टैक्सेबल को सेलेक्ट करना है। फिर इंटर आना है तो रिवर्स चार्ज ऑप्शन नो रहेगा, इनपुट क्रेडिट भी नो रहेगा, दोनों ऑप्शन नो रखना है। अब यहाँ पे इंटीग्रेटेड टैक्स पूछेगा कि कितना परसेंट टैक्स चार्ज करना है, तो हम 12, 18 और 28 पे काम करेंगे या 5, 12, 18 पे काम करेंगे, किसी भी तरह से आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम माउस पे 12% लगा रहे हैं तो हम इस पे 12% देंगे। हो सके दोस्तों यहाँ पे आपसे सेंट्रल और स्टेट टैक्स भी पूछा जा सकता है, लेकिन कब? जब हम एफ ट्वेल्व कर रहे हैं और यहाँ पे ये ऑप्शन यस रहे तब। अगर यस इसे करके इंटर करते हैं तो देखिए ये डिज़ाइन आपका यहाँ पे चेंज हो गया होगा। यहाँ पे इंटीग्रेटेड, सेंट्रल और स्टेट पूछा जा रहा है, जबकि आपको पता है कि आईजीएसटी में वर्क करते हैं तो सेंट्रल और स्टेट की ज़रूरत नहीं होती है, उसमें सिर्फ आईजीएसटी होता है, इंटीग्रेटेड टैक्स। तो इसे मुझे नो कैसे करना होगा, इसको हटाना कैसे होगा, कीबोर्ड का एफ ट्वेल्व प्रेस करना है, ये लास्ट वाले ऑप्शन को नो कर देना है और इंटर कर देना है, ऑटोमेटिक आपका वो हट जाएगा। फिर इंटर करके आप नीचे आइएगा, टैक्स 12% चार्ज कीजिएगा और इंटर करके एक्सेप्ट कर लीजिएगा। माउस का क्वांटिटी 100 पीस, रेट 500 के रेट से अमाउंट आ जाएगा। फिर ऑल्ट और सी करेंगे, नेक्स्ट आइटम हम ले लेते हैं, तो नेक्स्ट आइटम हम ले लेते हैं एसी, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद हम इसे अंडर प्राइमरी में ही डालेंगे और यहाँ से पीसीएस डाल रहे हैं पीस, और स्टैंडर्ड रेट जो है नो रहेगा, जीएसटी एप्लीकेबल डालेंगे, डिटेल्स को फिर से यस करेंगे। सेम प्रोसेस रहेगा दोस्तों, उसी प्रोसेस से आपको हर प्रोडक्ट का अलग अलग जीएसटी जितना जिसके जिस पे जितना परसेंट है वो आपको चार्ज करना होगा टैक्सेबल, और इस पर 28 कर लेते हैं, इंटर और एक्सेप्ट। एसी का हम ले लेते हैं 5 पीस, रेट पचास हज़ार के रेट से, इंटर। ऑल्ट सी करते हैं और तीसरा आइटम ले लेते हैं एलईडी, कोई टीवी वगैरह है, अंडर प्राइमरी। आप पूरा नाम लिख सकते हैं, हम सिर्फ समझाने के लिए शॉर्ट नेम यहाँ पे दे रहे हैं।
GST applicable details yes, description goods, HSN code enter, calculation type on value, taxability taxable, दोनों नो रहेगा, परसेंटेज इस पे ले लेते हैं 18 एलईडी पे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसका हम 20 पीस ले लेते हैं रेट 10,000 के रेट से। तो दोस्तों आप देखें कि तीन मेरे पास प्रोडक्ट है और तीनों पे तीन प्रकार के टैक्स लगे हुए हैं, ठीक है। पहले माउस पे हमने 12% टैक्स चार्ज किया है, एसी पे 28% और एलईडी पे 18%। तो ये अलग-अलग आईजीएसटी आपका चार्ज हुआ। तो हम इंटर करेंगे और अलग-अलग आईजीएसटी काटने के लिए अलग-अलग टाइप का आईजीएसटी मुझे बनाना पड़ेगा। तो ऑल्ट सी करना है यहाँ पे, ऑल्ट सी और बनाना IGST at the rate of 12%। पहले बना लेते हैं 12% का। अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, इंटर करेंगे, यहाँ से जीएसटी सेलेक्ट करेंगे, इंटीग्रेटेड टैक्स सेलेक्ट करेंगे क्योंकि आईजीएसटी का लेजर है। परसेंटेज 12 इंटर करके और इसे हम यहाँ पे राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल रखते हुए एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये ऑटोमेटिक टैक्स आपका यहाँ पे कट जाएगा। फिर इंटर करेंगे, ऑल्ट सी करेंगे और यहाँ पे बनाएंगे IGST at the rate of 28% बना लेते हैं सेकंड आइटम के लिए, इंटर। अब इसे हम डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस में, यहाँ से हम जीएसटी को सेलेक्ट करेंगे, टाइप में हम इंटीग्रेटेड टैक्स को सेलेक्ट करेंगे और परसेंटेज 28 रखेंगे। राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल डालते हुए इसे हम एक्सेप्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक ये 250 पे 28% टैक्स कट जाएगा। फिर इंटर करेंगे, ऑल्ट सी करेंगे और एक और लेजर बनाएंगे IGST at the rate of 18%। Enter करेंगे duties and taxes, GST, same process रहेगा सब में। यहाँ से 18% टैक्स डालेंगे, राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल रखते हुए इंटर करेंगे, ऑटोमेटिक टैक्स कट जाएगा। तो ये दोस्तों मैंने आईजीएसटी पे काम किया जिसमें मल्टीपल एक ही बिल में आप देख सकते हैं कि मल्टीपल प्रकार के टैक्स लगे हुए हैं। हम इसे इंटर करके और न्यू रेफरेंस डालेंगे, यहाँ से ऑटोमेटिक बिल नंबर आ जाता है और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये आपकी परचेज की ट्रांजैक्शन हो जाती है। इसी तरह अगर आपको सेल्स की ट्रांजैक्शन करनी है, बिल्कुल सिंपल है, एफ एट प्रेस करना है, सेल्स खुल जाएगा। रेफरेंस नंबर यानी रसीद नंबर अपना डाल लीजिएगा। पार्टी नेम में किसी पार्टी का नाम है तो नाम बना लीजिए ऑल्ट और सी करके, जैसे अनिल, तो अनिल का लेजर आप डालिएगा सन्ड्री डेटर्स में। बिल बाय बिल को यस रखते हुए इंटर करेंगे और यहाँ से हम स्टेट को ज़रूर चेंज करेंगे क्योंकि सेम स्टेट में काम नहीं करता है। तो हम यहाँ से मान लिया जाए ले लेते हैं गुजरात और एक्सेप्ट कर लेते हैं। गुजरात को सेल्स, सेल्स कर रहे हैं हम प्रोडक्ट, इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। सेल्स का लेजर चाहिए तो ऑल्ट सी करते हैं और यहाँ पे एक लेजर बनाते हैं हम सेल्स के नाम से। सेल्स का लेजर अंडर जाता है सेल्स अकाउंट में, तो सेल्स अकाउंट में डाल करके इंटर करेंगे। जीएसटी एप्लीकेबल को हम यहाँ से एप्लीकेबल ही रखेंगे, डिटेल्स को हम नो रखेंगे। सेल्स और परचेज के लेजर में हमेशा डिटेल्स आप नो रखिएगा। सप्लाई में गुड्स और एक्सेप्ट। आइटम ऑलरेडी बना हुआ है, ऑल्ट सी करने की जरूरत नहीं है, कीबोर्ड का स्पेस बटन प्रेस करना है, आपका यहाँ पे आइटम आ जाएगा। जैसे एसी, एसी ही ले लेते हैं एक पीस, साठ हज़ार में। दूसरा प्रोडक्ट एलईडी एक ही पीस ले लेते हैं, पंद्रह हज़ार में, ज़्यादा हो गया। इंटर। और आगे एक और आइट प्रोडक्ट है मेरे पास, माउस, इसका दो पीस ले लेते हैं नौ सौ के रेट से। चलिए, तो ये मेरा आइटम सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो चुका है। हम इंटर करके और जीएसटी चार्ज कर लेते हैं सब पे। पहले बारह कर लेते हैं तो जिस पे बारह है वो बारह लग जाएगा, जिस पे अठारह है वो अठारह लग जाएगा और जिस पे अट्ठाईस है अट्ठाईस लग जाएगा। सब ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। हम इंटर करके और न्यू रेफरेंस डालेंगे, यहाँ पे नेम वगैरह डाल करके ऑटोमेटिक इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो सेल्स की ट्रांजेक्शन हो जाएगी। अगर आप बिलिंग देखेंगे तो सब पे परसेंटेज भी अलग अलग आपको दिखाएगा जिस पे लगा होगा। बिल देखने के लिए आपको डिस्प्ले में जाना पड़ता है, इंटर करना है, डेबुक में जाना है, इंटर करना है, सेल्स वाले को इंटर करना है, ऑल्ट के साथ आपको पी बटन प्रेस करना है प्रिंट आउट के लिए, तो ऑल्ट पी करेंट इंटर करेंगे और यहाँ पे एक नाम लिख देते हैं डब्ल्यू ई और इसे डेस्कटॉप पे हम सेव कर लेते हैं। और चलिए इसे हम डेस्कटॉप पे एक बार ओपन करके देखते हैं डब्ल्यू ई फाइल को। देखिए ये बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट ऑटोमेटिक टैक्स सब कुछ यहाँ पे कटा हुआ है। यहाँ पे टैक्स का वैल्यू वगैरह, रेट वगैरह सारे चीज़ डिटेल्स में भी दिए हुए हैं। सबका यहाँ पे एच एस एन कोड भी दिया हुआ है कि किस पे कितना टैक्स कटा हुआ है। यहाँ पे भी देख पाएंगे तो स्टॉक्स के आइटम्स यहाँ पे एच एस एन कोड और number of quantity, rate, amount, सब पे टैक्सेस और टोटल अमाउंट यहाँ पे आपको दिखाएगा। तो ये बहुत ही सुंदर सा ये बिलिंग यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अगर दोस्तों आप चेक करना चाहते हैं कि कौन से प्रोडक्ट पे कितना परसेंट टैक्स कटा हुआ है तो वो चेक करने के लिए आप क्या करेंगे, टैली को ओपन करेंगे, यहाँ से जाना है डिस्प्ले ऑप्शन में, इंटर करना है। इंटर करने के बाद आपको चले जाना है स्टैटिक रिपोर्ट्स में, यहाँ से जीएसटी का ऑप्शन दिखाई देगा, जीएसटी पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जीएसटी रेट सेटअप पे जाना है। इंटर करना है तो आपको बताया जाएगा माउस पे यहाँ पे बारह परसेंट, एल ई डी पे अट्ठारह परसेंट और एसी पे अट्ठाईस परसेंट। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि किस पे कितना परसेंट टैक्स आपका चार्ज है। यहाँ पे भी बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस percent, integrated tax, integrated tax, integrated tax. तो सब कुछ यहाँ पे टैक्स डिटेल्स भी आप देख सकते हैं कि आपको कौन से प्रोडक्ट पे कितना परसेंट टैक्स लगा हुआ है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो इसी तरह के कंटेंट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर मेरा playlist नहीं देखे हैं तो यहाँ पे इंड स्क्रीन में आपको playlist दिख रहा होगा, यहाँ पे जाइए और सारे वीडियोज़ को आप ज़रूर देखिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।